Hello friends, welcome to my channel. आज हम Side Pleated Kurti की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने 2.5 मीटर फैब्रिक लिया है। ये इस फैब्रिक की लंबाई है और इस फैब्रिक को हमने फोर फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर ये फोर लेयर्स है, ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। तो सबसे पहले हम कुर्ती की लेंथ लेंगे। तो यहाँ पर लेंथ मैंने 44 इंच ली है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ 6.5 इंच, आर्मोल भी मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin ले लेना है। तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। तो मैं 11 इंच ले रही हूँ। अभी ऊपर से हमें कमर की लेंथ लेनी है, तो वो मैं ले रही हूँ 15 इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है। तो मैं ले रही हूँ 9 इंच। तो इस तरह से कमर का निशान लगा लेना है। अभी इन दोनों पॉइंट्स को हमें जोड़ देना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच और राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक और बैक नेक के लिए इस तरह से। अभी यहाँ पर जो हमारा वेस्ट का पॉइंट है इसे हम स्ट्रेट ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। तो जहाँ पर हमारा वेस्ट का निशान है वहाँ पर हमें 3.5 इंच पर एक मार्क कर लेना है। तो यहाँ पर हम 3.5 इंच पे मार्क कर लेंगे और इस निशान को हम सीधा जोड़ देंगे यहाँ पर। देखिए अब हम इसकी यहाँ से कटिंग कर लेंगे। सिर्फ यहाँ तक ही हमें इसकी कटिंग करनी है, हमें इसे पूरा कट नहीं करना है। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी यहाँ से कटिंग कर ली है। तो अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रख देंगे।
और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेंगे। और उसके बाद हम फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड हमने नाइन इंच का लिया है। जितना आपका आर्मोल है उससे ढाई से तीन इंच लेना है। और स्लीव्स की लेंथ मैंने इलेवन इंच ली है। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ ओपन साइड से थ्री इंच पर मार्क करना है और यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप देना है। अभी यहाँ पर हम स्लीव बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। यहाँ पर हम सेंटर में कट लगा लेंगे। तो अभी हमें स्लीव को ओपन करना है और यहाँ पर स्लीव की दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ़ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ़ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट का आर्मोल कट कर लिया है।
तो देखिए इस तरह से हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है।
तो इस तरह से ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स है।
तो ये हमारे इस तरह से दोनों साइड के दो स्लीव्स है।
अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो यहाँ पर हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट रेडी करेंगे तो इसे हमें ओपन करके रखना है। तो इसे हमें अच्छे से ओपन करके रखना है। और यहाँ पर देखिए जो हमने कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है तो इस कपड़े में हमें प्लेट्स डालनी है। तो यहाँ पर हम प्लेट्स का मुंह अंदर की तरफ रखेंगे, आप बाहर की तरफ भी रख सकते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर हाफ हाफ इंच के डिस्टेंस से प्लेट्स डाल लेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा के प्लेट्स को अटैच कर लेंगे। और ये जो हमारी प्लेट्स रहेंगी वो ऊपर वाला जितना पार्ट है उतनी ही रहेंगी। और इसी तरह से हमें दूसरे साइड में भी प्लेट्स डाल के स्टिच कर देना है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर प्लेट्स डाल के इसे स्टिच कर लिया है। अभी हमें इन दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेना है इस तरह से। तो इसको अटैच करने के लिए हम लेस का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये लेस ली है, तो लेस को हम इस तरह से फोल्ड करके इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे।
और ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट दोनों में हम पिन लगा के अटैच कर लेंगे, जिससे कि सिलाई लगाते टाइम पे हमारा कोई भी पार्ट छूटे ना। और उसके बाद हमें इसके तीनों साइड में सिलाई लगा के दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेना है। अभी सेम इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने लेस ली है, इसे भी हम इसके ऊपर रखेंगे। सबसे पहले पिंस लगा लेंगे, उसके बाद इसे स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है और ये हमारी लेस भी यहाँ पे लग गई है, ये देखिए। और सेम इसी तरह से हमने बैक पार्ट में भी प्लेट्स डाल के लेस को अटैच कर लिया है। अभी हम नेक पार्ट बना लेंगे, तो इसके लिए हम स्ट्रिप कट करेंगे। तो सबसे पहले हमें इसे सेंटर से फोल्ड करके रखना है और हमने ये फैब्रिक का पीस लिया है, इसे हमें फोल्ड करना है और इसके नीचे रखना है। तो यहाँ पर फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है और उसके बाद नेक के शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। और उसके बाद यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने फ्रंट पार्ट के लिए नेक के शेप की स्ट्रिप कट कर ली है। सेम इसी तरह से हम बैक पार्ट के लिए भी स्ट्रिप कट कर लेंगे। अभी हम इसे फ्रंट पार्ट में अटैच करेंगे तो फ्रंट पार्ट को हमें सीधी तरफ रखना है, ये इसकी राइट साइड है और इसके ऊपर हमें स्ट्रिप को उल्टा रख देना है और उसके बाद हमें किनारे से सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी हमें यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं और कट लगाने के बाद में हमें स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो सबसे पहले नेल्स से प्रेस कर लेंगे तो हमारी स्ट्रिप इजीली अंदर की तरफ टर्न हो जाती है और इसे हम फोल्ड कर देंगे अंदर की तरफ। उसके बाद हम यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है और यहाँ पर बैक साइड में जो हमारी स्ट्रिप है इसे हम अंदर की तरफ डबल फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच कर लेंगे। तो अभी ये हमारा बैक का पार्ट है, तो सबसे पहले हम बैक नेक बनाएंगे। तो इसके लिए भी हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। उसके बाद में हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे और बैक नेक बना लेंगे। तो हमने यहाँ पर बैक नेक बना लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है और शोल्डर्स को अटैच कर लेना है।
तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रख देना है और इस तरह से हमें इसे स्टिच कर लेना है और इसी तरह से दूसरे स्लीव को भी अटैच कर लेना है और स्लीव्स के बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी हम इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर देना है।